हेलो दोस्तों, जय हिंद सभी साथियों को। आप सभी का एक बार फिर से मोस्ट welcome है आपके अपने YouTube platform dev competition classes में। तो दोस्तों, आज जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पिछली क्लास में हमने अपना वेन डायग्राम टॉपिक खत्म किया था और आज जो है हम अपना नंबर सिस्टम टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए। अब ये देखिए, एक मैथ में नंबर सिस्टम टॉपिक होता है, लेकिन ये मैथ वाला नंबर सिस्टम नहीं है, ये हमारा reasoning का नंबर सिस्टम टॉपिक है, ठीक है। आपको देखिए इसी नंबर सिस्टम के अंदर चार पांच सब टॉपिक होते हैं, वो आपको यहाँ पर पढ़ने होते हैं, जैसे कि नंबर सीरीज हो गया, ऑड वन आउट हो गया, मिसिंग नंबर हो गया और नंबर एनोलॉजी हो गया, ठीक है। तो ये तो सारे टॉपिक आपको जो है यहाँ पर पढ़ने होते हैं और ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होता है, क्योंकि हर एग्जाम में इस टॉपिक से लगभग दो से तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, हो सकता है कभी-कभी चार भी क्वेश्चन बन जाते हों। अब वहाँ पर जो ये नंबर वाले क्वेश्चन हैं हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट करते हैं, क्योंकि होता क्या है, जब हमें प्रॉपर लॉजिक अप्रोच रूल्स नहीं पता होते हैं तो वहाँ पर जो है हम क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व नहीं कर पाते हैं। तो आज हम यहाँ पर वही सीखेंगे कि कौन से वो अप्रोच हैं या कौन से वो रूल हैं जिससे हम इन टॉपिक को जल्दी से सॉल्व कर सकें, तो वही यहाँ पर आज हम सीखेंगे। तो चलिए आज हम अपना जो टॉपिक है वो यहाँ पर शुरू करने जा रहे हैं। और अगर आपने दोस्तों पिछली वेन डायग्राम की हमारी क्लास नहीं देखी है तो वो क्लास देख लीजिएगा, आपको दोनों क्लासेस का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज दोस्तों जो है नंबर सिस्टम में जो हम पहला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका नाम है नंबर सीरीज, यानी जिसको हम बोलते हैं संख्या श्रृंखला। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, नंबर सीरीज। नंबर सीरीज, ठीक है, हिंदी में इसे को बोलते हैं हम संख्या श्रृंखला, संख्या श्रृंखला, ठीक है। अब देखिए इस टॉपिक में जो है नंबर सीरीज में चार पांच रूल हैं जो हमें ध्यान रखने हैं और उन्हीं रूल पर ये पूरा पूरा जो है टॉपिक सॉल्व होगा हमारा, ठीक है। देखिए ये वो रूल हमारे क्या हैं, पहला रूल हमारा ये है, जब कोई सीरीज बढ़ रही होती है, जैसे लगातार वो बढ़ती जा रही है, तो वहां पर जो हम लॉजिक लगाएंगे सबसे पहले वो मल्टीप्लाई प्लस माइनस का लॉजिक लगाएंगे, ठीक है। यानी नंबर में गुणा करके कुछ उसमें प्लस भी किया जा सकता है या कुछ उसमें माइनस भी किया जा सकता है, ठीक है। इसी तरीके से दूसरा जो रूल है कि अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, डिवाइड करके उसमें कुछ प्लस या माइनस कर सकते हैं। जैसे अगर सीरीज घट रही है तो अब सीरीज घटेगी कैसे, या तो उसमें कुछ माइनस हो रहा होगा या उसमें कोई संख्या से डिवाइड किया जा रहा होगा, तभी हमारी सीरीज जो है घटेगी। तो दूसरा हमारा रूल हो गया, हम डिवाइड करके कुछ प्लस भी कर सकते हैं और माइनस भी कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा पॉइंट क्या होगा, तीसरा रूल कि जब ये दोनों जो है रूल यहाँ पर काम ना करें तब हम बनाएंगे स्टेप फॉर्म।
ठीक है, तब हम बनाएंगे स्टेप फॉर्म। अब स्टेप फॉर्म होती क्या है, तो वो जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहां पर देखेंगे, ठीक है। इसके बाद जो चौथा पॉइंट है हमारा, चौथा रूल है, वो होता है हमारा मिक्स्ड सीरीज, मिक्स्ड सीरीज, ठीक है। अब ये जो सारे पॉइंट हैं वो हम अपने जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहां पर देखेंगे, ठीक है। और पांचवा और लास्ट पॉइंट इसका क्या है रूल, जब ये चारों लॉजिक जो है, चारों रूल ना काम करें तो वहां पर जो क्वेश्चन होता है हमारा वो होता है इलॉजिकल, ठीक है, वो होता है इलॉजिकल। अब इलॉजिकल कैसे क्वेश्चन होते हैं वो भी हम अभी आगे देखेंगे, ठीक है। तो इन पांच, ये जो पांच पॉइंट हैं आप इसमें नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब देखिए हम डायरेक्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इसमें देखिए बहुत ज़्यादा बताने के लिए कुछ है नहीं, ठीक है। तो चलिए हम सीधे डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन ले लेते हैं। तो ये देखिए हमारे सामने कुल आठ क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं। अब यहाँ पर हम एक एक करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और देखें कैसे हम वहाँ पर एग्जाम में जो है अपनी अपना लॉजिक वहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर लिखा है पाँच ग्यारह चौबीस इक्यावन एक सौ छः और क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है हमें कौन सा नंबर आएगा। तो देखिए हमने अभी आपको बताया कि जब सीरीज लगातार बढ़ती जा रही हो तो वहां पर सबसे पहला लॉजिक हम क्या यूज करेंगे, मल्टीप्लाई प्लस माइनस, यानी कुछ गुणा करके कुछ प्लस हो सकता है या फिर कुछ माइनस हो सकता है। तो अगर दोस्तों हम पाँच और ग्यारह को ध्यान से देखें तो पाँच से ग्यारह जो है जस्ट डबल के इसके आसपास हमें दिख रहा है। तो यहाँ पर देखिए हो सकता है पाँच में दो से गुणा करी जा रही हो, तो पाँच में दो से जब गुणा करेंगे तो दस आ जाएगा और हो सकता है प्लस एक कर दिया गया हो, पाँच दूना दस प्लस एक ग्यारह हो गया, ठीक है। अब देखते हैं क्या यही लॉजिक हमारा आगे चलेगा। देखिए ग्यारह में अगर हम दो से गुणा करें तो ग्यारह दूनी बाईस प्लस दो करेंगे तब यहाँ चौबीस होगा। अब देखिए पहले में प्लस वन हुआ है, दूसरे में प्लस टू हुआ है, लेकिन गुणा दोनों में दो ही दो से ही हुई है। इसका मतलब जो प्लस वाला नंबर है हमारा वो बढ़ता जा रहा है। अब देखिए चौबीस दूना कितना होता है, अड़तालीस होता है, अड़तालीस में तीन जोड़ेंगे तब इक्यावन आएगा। तो यहाँ पर अब क्या हुआ है, गुणे दो प्लस चार हुआ है। तो आगे जो नंबर है क्या बनेगा, तो आगे नंबर में हमारा होगा गुणे दो प्लस पाँच, ठीक है, गुणे दो प्लस पाँच। तो यहाँ पर हम जब दो से गुणा करेंगे तो यहाँ पर दो सौ बारह बन जाएगा और दो सौ बारह में जब पाँच जोड़ेंगे तो दो सौ सत्रह बन जाएगा। तो यही हमारा राइट आंसर है दो सौ सत्रह, ठीक है। देखिए आपको इस टॉपिक में जो है स्क्वायर, क्यूब और थोड़ा सा आपकी जो जो टेबल वगैरह होती है वो आपको जरूर याद होनी चाहिए, ठीक है। कम से कम आपको बीस तक के जो स्क्वायर है वो तो जरूर ही याद होने चाहिए। वैसे तो आपको जो है तीस तक स्क्वायर याद होने चाहिए और बीस तक जो है आपको क्यूब याद होने चाहिए, ठीक है। और टेबल भी आपको बीस तक की याद होनी चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर हमारा दो सौ सत्रह इसमें आंसर आ गया है। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर है नौ अट्ठाईस पैंसठ एक सौ छब्बीस दो सौ सत्रह। अब अगर दोस्तों इन नंबर को ध्यान से देखें, देखिए यहाँ भी सीरीज बढ़ती जा रही है, तो सबसे पहले हम वहाँ क्या करेंगे, मल्टीप्लाई प्लस माइनस का लॉजिक लगाएंगे। तो यहाँ हमें ये तीन गुने के आसपास दिख रहा है, नौ तीन सत्ताईस प्लस एक अट्ठाईस, तो इसमें गुणा करके अगर तीन से गुणा करके प्लस एक कर दें तो देखिए क्या ये सीरीज आगे भी चलेगी। तो अट्ठाईस में अगर हम तीन से गुणा करेंगे तो हमारा नंबर बहुत ज़्यादा जाएगा, अट्ठाईस अट्ठाईस तीन चौरासी आ जाएगा, जबकि यहाँ का क्या लिखा है, पैंसठ ही लिखा है। तो इसका मतलब ये लॉजिक यहाँ पर काम नहीं करेगा, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर जो लॉजिक है हमारा वो डायरेक्ट लॉजिक स्क्वायर का है हमारा, इस क्यूब का लॉजिक है हमारा। देखिए जो ये जो नौ है ये आपको किसी नंबर के क्यूब के आसपास का दिख रहा है, तो ये हमें दिख रहा है दो का क्यूब, ये है दो का क्यूब प्लस वन, ठीक है। अब दो का क्यूब आठ होता है और आठ में एक जोड़ देंगे तो नौ हो जाएगा। ऐसे ये हमें दिख रहा है तीन का क्यूब प्लस वन, ठीक है, तीन का क्यूब सत्ताईस प्लस एक अट्ठाईस, ये है हमारा चार का क्यूब प्लस वन यानी चौंसठ प्लस एक पैंसठ, ये पाँच का क्यूब प्लस वन है, ये छः का क्यूब प्लस वन है। तो अब आगे क्या आएगा, सात का क्यूब प्लस वन, सात का क्यूब प्लस वन, और सात का क्यूब कितना होता है तीन सौ तैंतालीस, और तीन सौ तैंतालीस में जब हम एक जोड़ देंगे तो हो जाएगा तीन सौ चौवालीस, ठीक है। तो ये आंसर हमारा हो गया। तो दूसरे वाले में क्या था, नंबर का क्यूब करके प्लस वन किया जा रहा था, ठीक है। अब तीसरा देखिए क्वेश्चन, यहाँ पर भी हमें ऐसा लग रहा है कि ये जैसा पहला क्वेश्चन था सेम वैसा ही क्वेश्चन कुछ है। देखिए पाँच से सोलह बना है तो ये तीन गुने के आसपास इसके दिख रहा है हमें। तो पाँच में अगर तीन से गुणा करें, पाँच या पंद्रह प्लस एक सोलह आ जाएगा। क्या आगे ये लॉजिक चल रहा है, सोलह में अगर तीन से गुणा कर दें तो सोलह तीन अड़तालीस प्लस दो पचास, यानी यहाँ भी नंबर से गुणा तो तीन ही से की गई है, लेकिन प्लस वाला जो नंबर है वो बढ़ता जा रहा है, एक हुआ फिर दो हुआ। अब देखिए पचास में अगर तीन से गुणा करेंगे तो एक सौ पचास आएगा और इसमें तीन जोड़ देंगे तो एक सौ तिरपन हो जाएगा। तो आगे क्या हुआ होगा, गुणे तीन प्लस चार हुआ होगा। तो अब इसके आगे क्या हो जाएगा, गुणे तीन प्लस पाँच, ठीक है, गुणे तीन प्लस पाँच। तो यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, तीन तीन नौ, नौ और पाँच चौदह हो जाएगा, और तीन छः अठारह एक उन्नीस हो जाएगा, और तीन चौको बारह एक तेरह हो जाएगा, यानी ये आ जाएगा तेरह सौ चौरानवे, ठीक है, तेरह सौ चौरानवे, ठीक है, तेरह सौ चौरानवे। तो ये हमारा हो गया तीसरा क्वेश्चन। अब हम चलते हैं चौथे क्वेश्चन पर। देखिए यहाँ लिखा है दो आठ अठारह बत्तीस और पचास। अब देखिए दो से आठ हम कैसे बना सकते हैं। देखिए दो में अगर चार से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ बन सकता है, या और लॉजिक देखिए क्या क्या हम लगा सकते हैं। तो दो में अगर, हाँ दो में अगर चार से गुणा करेंगे तो आठ, लेकिन आगे हम फंस जाएंगे क्योंकि आगे जब आठ में हम चार से गुणा करेंगे तो बहुत बड़ा नंबर बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई प्लस माइनस का लॉजिक तो काम नहीं आया। तो अब देखिए यहाँ पर हमारा मल्टीप्लाई प्लस माइनस का लॉजिक नहीं काम आया। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए डिवाइड तो हो नहीं सकता क्योंकि नंबर बढ़ता जा, जो है बढ़ रहा है, घट तो रहा नहीं है। तो अब हम यूज करेंगे स्टेप फॉर्म। अब देखिए स्टेप फॉर्म क्या होती है, स्टेप फॉर्म में हम जो है दोनों नंबर के बीच का डिफरेंस निकालते हैं, ठीक है। मान लीजिए अगर देखिए इन दोनों के नंबर के बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, आठ और दो का डिफरेंस हो जाएगा छः, ठीक है। दो में छः जोड़ेंगे तब आठ होगा। अब आगे इसी तरीके से हम करेंगे, आठ में अगर दस जोड़ेंगे तब अठारह होगा, फिर आगे इसी तरीके से करेंगे अठारह में हम चौदह जोड़ेंगे तो बत्तीस होगा, और आगे इसी तरीके से तो बत्तीस में जब हम अठारह जोड़ेंगे तो यहाँ पर पचास होगा, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो अब देखिए क्या पहले जब पहली स्टेप हमने बनाई तो हमें कुछ समझ आया, तो यहाँ से देखिए छः है, फिर दस है, फिर चौदह है, फिर अठारह, इसका मतलब यहाँ पर चार चार नंबर का चार चार नंबर जो है बढ़ रहे हैं, छः चार दस चार चौदह चार अठारह। तो अब आगे क्या होगा, आगे होगा अठारह चार बाईस, ठीक है। तो अब ये जो बाईस है इसी पचास में जुड़ जाएगा और नंबर कितना हमारा बन जाएगा बहत्तर, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए हमें डायरेक्ट लॉजिक तो नहीं पता चल रहा था, लेकिन हमने स्टेप फॉर्म से इसको बहुत ही ईजिली सॉल्व कर लिया। ठीक है, देखिए स्टेप फॉर्म से ज़्यादातर क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। आ, मतलब अगर आपको लॉजिक नहीं पता चल रहा है डायरेक्ट तो वहां पर आप स्टेप बना लीजिए, ठीक है, इस तरीके से। तो ये हमारा हो गया चौथा क्वेश्चन। अब हम चलते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन पर। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए दो है तीन, दो तीन दस पंद्रह छब्बीस, यहाँ पर भी सीरीज हमारी बढ़ती जा रही है। तो अब देखेंगे क्या यहाँ पर मल्टीप्लाई प्लस माइनस का लॉजिक तो नहीं चल रहा है कुछ। देखिए दो में अगर हम एक से गुणा करके और एक जोड़ दें तो तीन बन सकता है, है ना। इसी प्रकार से अगर दो तीन में हम दो से गुणा करके, तीन में दो से गुणा करके हम चार जोड़ दें तो क्या बन सकता है? बन सकता है। आगे देखते हैं, आगे लेकिन नहीं बनेगा। अगर दस में हम दो से गुणा करेंगे तो बीस पहुंच जाएगा वो, है ना। तो यहाँ पर ये लॉजिक तो काम नहीं आया मल्टीप्लाई प्लस माइनस वाला। अब देखते हैं हम तो स्टेप से क्या हम ये क्वेश्चन बना सकते हैं। देखिए यहाँ से दो और तीन का अगर हम डिफरेंस निकालें तो कितना आ जाएगा एक, फिर तीन और दस का डिफरेंस कितना हो जाएगा सात, यहाँ पर डिफरेंस आएगा पाँच, और पंद्रह से छब्बीस कितना डिफरेंस आ जाएगा ग्यारह। ठीक है, अब देखिए क्या यहाँ से आपको कुछ समझ आया? तो यहाँ से भी हमें अभी कुछ नहीं समझ आया। देखिए जब हमने पहला स्टेप बनाया तो हमें अभी तक कुछ नहीं समझ आया, तो हम क्या करेंगे अब जरा दूसरा स्टेप इसका भी बना लेंगे। देखिए दूसरा स्टेप कैसे बनेगा, जैसे हमने इस पहले वाले का स्टेप बनाया है सेम ऐसे ही हम दूसरे वाले का स्टेप बनाएंगे। देखिए एक से सात अगर बनाना है तो कितना जोड़ना पड़ेगा छः। ठीक है, अब सात से पाँच बनाना है तो कितना जोड़ना घटाना पड़ेगा दो। ठीक है, तो पहले में प्लस सिक्स हुआ, दूसरे में माइनस टू हुआ है। अब देखिए पाँच से हमने बनाया है ग्यारह, तो यहाँ पर हम कितना जोड़ेंगे प्लस छः। ठीक है भाई, पाँच से ग्यारह बनाने के लिए छः जोड़ना पड़ेगा। तो अब देखिए दूसरे स्टेप में हमें ये समझ आ गया कि यहाँ पर क्या हो रहा है। देखिए दूसरे स्टेप इसमें पहले में प्लस छः हुआ, फिर माइनस दो हुआ, फिर प्लस छः हुआ, तो इसका मतलब अब आगे कौन सा नंबर आएगा, तो आए आगे आएगा माइनस का दो। ठीक है भाई, plus six minus two plus six minus two, यही चल रहा है यहाँ पर। अब देखिए ये नंबर हमने बनाया कैसे है, अब माइनस टू से डायरेक्ट छब्बीस थोड़ी ना बन जाएगा। देखिए हम दूसरा जो स्टेप है इससे बनाएंगे पहला वाला स्टेप। देखिए एक में छः जोड़ा तो सात आया, सात में दो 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 घटाया तो पाँच आया, पाँच में छः जोड़ा तो ग्यारह आया। अब ग्यारह में दो घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ आएगा। ठीक है, तो ये हमने जो है दूसरे स्टेप से पहला नंबर बना दिया, पहले स्टेप का नंबर बना लिया। अब हम क्या करेंगे, पहले स्टेप देखिए पहले स्टेप को कैसे बनाए थे हम, दो में एक जोड़ा तो तीन आया, तीन में सात जोड़ा तो दस आया, दस में पाँच जोड़ा तो पंद्रह आया, पंद्रह में ग्यारह जोड़ा तो छब्बीस आया। अब छब्बीस में क्या करेंगे हम नौ ऐड करेंगे तो हमारा आंसर कितना बन जाएगा पैंतीस। ठीक है, पैंतीस। तो ये हमारा दोस्तों हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। तो यहाँ पर हमने इसको कैसे सॉल्व किया, स्टेप बनाकर। हमने पहला स्टेप बनाया लेकिन पहले स्टेप से हमें कुछ भी समझ नहीं आया, तो हमने क्या किया तुरंत इसका दूसरा स्टेप बना के देखा, और जैसे ही हमने दूसरा स्टेप बनाया हमें लॉजिक समझ के आ गया कि पहले में प्लस सिक्स फिर माइनस टू फिर प्लस सिक्स फिर माइनस टू, ये यहाँ पर लॉजिक जो है चल रहा है। तो अगर आपको कभी कभी फर्स्ट स्टेप में समझ ना आए तो आप इसका दूसरा स्टेप भी बना लीजिए। ठीक है, अब चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। तो यहाँ है एक दो दस सैंतीस एक सौ एक। अब देखिए यहाँ भी नंबर क्या है, बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए क्या लॉजिक जो है चल रहा है। देखिए क्या डायरेक्ट लॉजिक आप यहाँ पर पता कर पा रहे हैं। देखिए एक में अगर एक में एक को दो कैसे बनाएंगे, दो से गुणा या तो करेंगे। अगर इसमें हम दो से गुणा कर रहे हैं तो यहाँ पर गुणा कितने से हो गई, पाँच से। तो ऐसा तो होगा नहीं यहाँ दो से गुणा हो फिर यहाँ पाँच से गुणा हो, तो मतलब एक सीरीज चलेगी, एक सीक्वेंस चलेगा, उसी सीक्वेंस के आधार पर आगे नंबर बढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये मल्टीप्लाई प्लस माइनस का लॉजिक तो डायरेक्ट लगा नहीं। अब हम क्या करेंगे, इसका स्टेप बना लेंगे। देखिए यहाँ पर एक आएगा और दस, इसका अंतर कितना आएगा, आठ आएगा, इसका अंतर कितना आएगा, सत्ताईस, सत्ताईस, और इसका अंतर कितना आएगा, चौंसठ। ठीक है, अब जैसे ही आपने पहला स्टेप बनाया, अब आपको चीजें समझ आ रही होंगी अगर आपको क्यूब और क्यूब याद होंगे। ठीक है, देखिए ये एक का क्यूब है, ये दो का क्यूब, ये तीन का क्यूब, ये चार का क्यूब, तो आगे कौन सा आएगा, पांच का क्यूब यानी कि 125। तो 125 इसमें क्या हो जाएगा, 101 में जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा छः दो और दो। ठीक है, तो आंसर हमारा क्या बन गया, 226। ठीक है, तो इसीलिए हमने कहा आपको स्क्वायर क्यूब भी याद होने चाहिए, जिससे आप जो है नंबर को पहचान सकें कि ये किसका स्क्वायर या क्यूब है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। ठीक है, अब देखिए यहाँ है नौ, पच्चीस, उनचास, एक सौ इक्कीस, एक सौ उनहत्तर। अब यहाँ पर देखिए आपको डायरेक्ट दिख रहा होगा कि ये नंबर जो है किसी के स्क्वायर लग रहे होंगे, है ना, किसी ना किसी के स्क्वायर हैं। देखिए ये जो है नौ तीन का स्क्वायर है, ये पाँच का स्क्वायर, ये सात का स्क्वायर, ये ग्यारह का स्क्वायर और ये तेरह का स्क्वायर। तो अब देखिए आगे क्या आ जाएगा, देखिए तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह। अब क्या ये विषम नंबर चल रहे हैं? तेरह के बाद पंद्रह आना चाहिए, पंद्रह भी तो विषम होता है, लेकिन यहाँ पर देखिए विषम नंबर नहीं है। ये तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह जो है ये प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर का मतलब ये अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है, अभाज्य संख्याओं का स्क्वायर यहाँ पर किया गया है। तो अब देखिए तेरह के बाद जो है अभाज्य संख्या कौन आएगी, चौदह भी नहीं है, पंद्रह भी नहीं है, सोलह भी नहीं है, सत्रह है। ठीक है, तो सत्रह अभाज्य संख्या आगे आएगी, इसी का स्क्वायर हो जाएगा और सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ नवासी। ठीक है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, दो सौ नवासी। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर एट अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर देखिए डबल तीन आया है। अब देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, देखिए दो से तीन कैसे बनेगा, अगर दो में एक जोड़ दे तो तीन बन जाएगा, लेकिन तीन से तीन फिर बना दिया गया, इसका मतलब यहाँ पर जीरो ऐड किया गया। अच्छा तीन से पांच हुआ तो फिर कितना ऐड हो गया, दो ऐड हो गया। तो यहाँ पर तो एक ऐड हुआ, यहाँ पर जीरो हुआ, यहाँ पर दो हुआ और यहाँ पर दो गुना हो गया, पांच से दस हो गया। तो ये तो कुछ लॉजिक नहीं चल रहा है, है ना, डायरेक्ट लॉजिक हमें नहीं पता चल पा रहा है। अच्छा अब देखते हैं हम क्या स्टेप से बन सकता है। देखिए दो से तीन हुआ, इसका मतलब क्या प्लस वन बढ़ा है। ठीक है, अच्छा तीन से तीन कैसे बनेगा, तीन से तीन या तो उसमें जीरो ऐड करें या फिर हम एक से अगर गुणा करें तब भी तो तीन ही आएगा। तो यहाँ पर एक से हम क्या करेंगे गुणा, तो पहले हमने किया प्लस वन, दूसरा हमने किया गुणे वन, ठीक है, गुणा एक किया। अच्छा यहाँ देखिए हम क्या करेंगे, अब तीन से पांच में क्या होगा, प्लस टू, ठीक है, और पांच से दस में क्या होगा, गुणे दो। तो अब हमें लॉजिक समझ आ गया कि पहले तो प्लस वन हुआ है, फिर गुणा वन हुआ, पहले प्लस वन, फिर मल्टीप्लाई वन, फिर प्लस टू, फिर मल्टीप्लाई टू। तो अब आगे क्या होगा, प्लस थ्री, और यहाँ प्लस थ्री हुआ है तो आगे वाला जो नंबर होगा उसमें क्या होगा, गुणा होगा तीन, है ना, तीन से मल्टीप्लाई होगा तो तेरह तिया कितना होता है? उनतालीस, ठीक है, तेरह तिया उनतालीस, तो ये हमारा आंसर आ गया। अब देखिए यहाँ पर तीन से गुणा किया है हमने, आगे देखिए हम क्या करेंगे, चार जोड़ेंगे इसमें, तो उनतीस, उनतालीस और चार कितना हो जाएगा, तैंतालीस। अब तैंतालीस में क्या किया है, फिर चार से गुणा किया है, ठीक है, तो ये लॉजिक था यहाँ पर, एक बार जो है प्लस किया वही नंबर और दूसरी बार उसी नंबर से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, तो ये हमारे हो गए टोटल आठ क्वेश्चन, ठीक। अब देखिए यहाँ पर जो हमने ये दो क्वेश्चन किए, क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर पाँच, यहाँ पर अगर हम डायरेक्ट लॉजिक की बात करें, डायरेक्ट लॉजिक क्या है, तो यहाँ पर डायरेक्ट लॉजिक था एक का स्क्वायर गुणे दो, फिर था आगे दो का स्क्वायर गुणे दो, फिर आगे था तीन का स्क्वायर गुणे दो, ठीक है, तो ये यहाँ पर डायरेक्ट लॉजिक चल रहा था, ठीक है। हालांकि अगर आपको डायरेक्ट लॉजिक नहीं पता चल पा रहा है तो जो है आप स्टेप बना लीजिए, उससे भी क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है क्या कौन सा हमारा डायरेक्ट लॉजिक है, तो यहाँ पर डायरेक्ट लॉजिक है वन का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, फिर आगे टू, टू का स्क्वायर प्लस वन, फिर है थ्री का स्क्वायर प्लस वन, तो इसी तरीके से आगे बढ़ता जा रहा है फोर का स्क्वायर, अच्छा यहाँ पर जो है थ्री का स्क्वायर प्लस वन है, ये जो है टू का स्क्वायर माइनस वन है, ठीक है, टू का स्क्वायर माइनस वन, फिर अब फोर का स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, आगे होगा फाइव का स्क्वायर प्लस वन, और फिर आगे क्या होगा सिक्स का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। तो ये यहाँ पर डायरेक्ट लॉजिक था। तो हमने बताया कि अगर आप डायरेक्ट लॉजिक नहीं पता कर पा रहे हैं तो आप स्टेप बना लीजिए, उससे भी क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। तो अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, ठीक है। चलिए तो ये हमारे सामने अगले आठ क्वेश्चन है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर नौ देखिए हम कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए नौ सत्ताईस इकतीस एक सौ पचपन, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर ग्यारह सौ सत्ताईस लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर नौ से तो सत्ताईस हुआ, यानी नौ से संख्या एकदम से बढ़ गई है, और उसके बाद सत्ताईस से इकतीस हुआ तो यहाँ से यहाँ पर तो बहुत कम संख्या बढ़ी हुई है। फिर यहाँ से देखिए इकतीस इकतीस से एक सौ पचपन, फिर अचानक से संख्या एकदम बढ़ गई है। तो अब एकदम कैसे बढ़ेगी, जब एकदम संख्या बढ़ रही है तो इसका मतलब किसी न किसी से मल्टीप्लाई होगा। तो नौ में देखिए हम अगर तीन से गुणा कर दें तो सत्ताईस पे पहुंच जाएंगे, है ना। अब सत्ताईस में सत्ताईस से इकतीस, सत्ताईस से इकतीस के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चार जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, चार ऐड करना पड़ेगा। तो यानी कि पहले में तो गुणे तीन हुआ, फिर दूसरे में प्लस चार हुआ, और अग, आगे देखें तो यहाँ हमें ये गुणे पांच दिख रहा है, भाई पांच कम पांच, पांच दिया पंद्रह, ठीक है। तो पहले में गुणे तीन, फिर प्लस चार, फिर गुणे पांच, फिर प्लस छः होगा आगे, इसका मतलब आगे क्या होगा, प्लस छः। तो एक सौ पचपन में छः जोड़ेंगे तो एक सौ इकसठ बन जाएगा, ठीक है। अब जब आगे संख्या है इसमें क्या करेंगे हम, गुणा छः करेंगे, गुणा सात करेंगे, ठीक है। तो संख्याएं बढ़ती हुई जा रही हैं, तीन चार पाँच छः, और एक बार प्लस एक बार गुणा, एक बार प्लस एक बार गुणा, ठीक है। तो इस टाइप से ये हमारा पहला क्वेश्चन था, मतलब नौवां क्वेश्चन। अब दसवां क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ पर संख्याएं जो है बहुत बड़ी बड़ी दिख रही हैं। अब जब कभी भी इस टाइप की संख्याएं आपको बड़ी बड़ी दिखें तो वहां पर स्टेप ही बना लीजिए, वो ज़्यादा बेटर है। देखिए अगर हम इन दोनों का अंतर निकालें तो कितना हो जाएगा, देखिए चार, ये संख्या बड़ी है, चार में से दो गया दो बचेगा, और बारह में से चार गया आठ बचेगा, और आठ यहाँ सात में से पाँच गया, सात में से दो गया पाँच बचेगा, ठीक है। तो ये हमारा बच रहा है पाँच आठ दो। अच्छा आगे इसका अगर हम अंतर निकालें तो कितना आ जाएगा, बारह में से आठ गया चार बचेगा, और फिर बारह में से आठ गया चार बचेगा, और तीन में से एक गया दो बचेगा, और बारह यहाँ बचा ग्यारह, ग्यारह बारह में से सात गया पाँच बचेगा। अच्छा, यहाँ पर जब हमने डिफरेंस निकाला तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, देखिए यहाँ शुरुआत में नंबर पाँच आठ दो लिखा है और यहाँ भी पाँच आठ दो है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए संख्या बढ़ी है, फिर मतलब बढ़ी है और इस यहाँ पर छोटी हो गई, इसका मतलब यहाँ जो है पाँच आठ दो इसमें से माइनस हुआ है, ठीक है। और इसी तरीके से आगे जब हमने देखा तो पाँच दो चार इसमें देखिए शुरुआत में लिखा है पाँच दो चार, तो इसका मतलब यहाँ पे ये माइनस हुआ है, देखिए संख्या घट गई है, तो इसका मतलब जो पहले तीन अंक हैं वही उसमें नंबर में हमारे माइनस हो रहे हैं, ठीक है। तो अब देखिए आगे क्या होगा, इस नंबर से जब ये नंबर बनेगा तो इसमें कौन सा नंबर माइनस होगा, ये वाला चार सात एक, चार सात एक, ठीक है। तो ये हमारा नंबर बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, जब चार दो, अब आगे माइनस क्या होगा, माइनस चार दो चार, चार दो चार, ठीक है। तो इसको माइनस कर दीजिए, देखिए क्या आएगा हमारा, तो सात में से चार गया तीन बचेगा, चार में से दो गया दो बचेगा, और यहाँ बारह में से चार गया तो आठ बचेगा, और आगे बचेगा तीन, ठीक है। तो अड़तीस तेईस यहाँ पर हो जाएगा हमारा, ठीक है। माइनस करके आप लोग देख लीजिएगा, हो सकता है कुछ गलती हो जाए। तो अड़तीस तेईस इसका आंसर आएगा। तो इसमें क्या हो रहा था, जो भी जो पहले तीन नंबर लिखे थे वही उस संख्या में माइनस होके आगे वाला नंबर बन रहा था, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ एक पाँच चौदह, फिर क्वेश्चन मार्क पचपन इक्यानवे एक सौ चालीस। अब देखिए एक से बना है पाँच, तो एक से पाँच कैसे बन सकता है, या तो इसमें गुणा पाँच किया गया होगा, है ना, या तो गुणा पाँच किया गया होगा। अच्छा यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए जब आप गुणे वाला लॉजिक जो है देखा करिए तो पीछे से देखा करिए, क्या यहाँ पर आपको इक्यानबे का दो गुने के लगभग दिख रहा है? ये नहीं दिख रहा है, दो गुने से ज्यादा मतलब बहुत कम है, दो गुना तो इसका एक सौ बयासी होगा। तो यहाँ पर अब जो है डायरेक्ट मल्टीप्लाई का लॉजिक तो नहीं चल रहा है, तो हम क्या करेंगे, स्टेप बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चार का अंतर आएगा, इन दोनों में नौ का अंतर आएगा। अब आगे तो यहाँ क्वेश्चन मार्क ही है, इसमें कितना अंतर आएगा, ग्यारह में से पाँच गया छः बचेगा, और नौ में से आठ में से पाँच गया तीन बचेगा। और आगे यहाँ देखिए दस में से एक गया नौ बचेगा, और यहाँ बचा तेरह में से नौ गया चार बचेगा, तो ये उनचास हो गया। अब यहाँ पर ये हमने डिफरेंस निकाल लिया है इनका सब किया। अब देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये सभी क्या है, स्क्वायर है। देखिए ये दो का स्क्वायर है, ये तीन का स्क्वायर है, तो ये आगे किसका स्क्वायर होगा, चार का स्क्वायर, यानी चार का जो स्क्वायर है सोलह, ये इसमें क्या होगा, जुड़ जाएगा, ठीक है। तो चौदह और सोलह कितना हो जाएगा, तीस, ठीक है। अब इसके आगे देखिए क्या होगा, इसके आगे इसमें छह का स्क्वायर जुड़ेगा, ठीक है, सॉरी चार का स्क्वायर, इसमें पांच का स्क्वायर जुड़ेगा, ठीक है, पांच का स्क्वायर, तो पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, तीस और पच्चीस हो जाएगा पचपन, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्ट जो है स्क्वायर जुड़ रहा था, चार का, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का, पांच का, छह का, सात का, ठीक है। तो ये डायरेक्ट स्क्वायर से लग गया हमारा। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, क्या यहाँ डायरेक्ट लॉजिक जो है आपका पता कर पाएंगे। देखिए तीन से अगर बारह बनाना है तो तीन चक्कू बारह होगा, लेकिन आगे बारह दूनी चौबीस प्लस तीन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो कुछ लॉजिक हमारा नहीं बन रहा है, तो जब लॉजिक नहीं बन रहा है तो हम क्या करेंगे, स्टेप फॉर्म में जल्दी से बना देंगे। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, नौ का अंतर, यहाँ पर कितना आ जाएगा, पंद्रह का अंतर, और फिर यहाँ पर कितना आ जाएगा, एक, और चार में से दो गया इक्कीस का अंतर। फिर यहाँ आ जाएगा पंद्रह में से आठ गया सात और छः में से चार गया दो, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा स्टेप बन गया है। आगे कितना है देखिए, आठ में से पाँच गया तीन और दस में से सात गया तीन। तो यहाँ से हमें पहले स्टेप से क्या कुछ समझ आया, समझ तो आ चुका है। देखिए नौ है, नौ के बाद नौ छः पंद्रह होता है, पंद्रह छः इक्कीस होता है, इक्कीस छः सत्ताईस और सत्ताईस छः तैंतीस, यानी सभी में तीन तीन बढ़ रहा है। तो आगे यहाँ पर कितना जुड़ जाएगा, उनतालीस, छः छः बढ़ रहा था ना, तो तैंतीस छः उनतालीस। अब नौ आठ कितना हो जाएगा, सत्रह, और तीन एक हो जाएगा चार, और ये तो एक है, तो एक सौ सैंतालीस आंसर जो है हमारा वो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ था, डिफरेंस में छः छः का अंतर जो है छः छः नंबर बढ़ रहे थे, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर बारह। अब क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। यहाँ भी पाँच सौ तिरसठ छः सौ सैंतालीस। अब देखिए यहाँ भी संख्याएं जो है तीन तीन संख्याएं हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्टेप बना लेंगे, ठीक है। अब देखिए अगर पाँच सौ तिरसठ से छः सौ सैंतालीस बनाना हो तो कितने का डिफरेंस आएगा, सात में से तीन जाएगा चार आएगा, फिर चौदह में से छः जाएगा तो आठ आएगा, और यहाँ पे कितना बचा पाँच, यहाँ तो चौरासी, अब चौरासी का अंतर आएगा इनका बीच। आगे देखिए कितना डिफरेंस है, नौ में से सात गया दो, सात में से चार गया तीन, और यहाँ पर नहीं नहीं उल्टा हमने कर दिया, ठीक है। देखिए यहाँ से जाएगा सत्रह में से नौ जाएगा आठ बचेगा, फिर यहाँ तेरह में से सात जाएगा छः बचेगा, और यहाँ पाँच में से चार गया एक बचेगा, ठीक है। तो आगे का डिफरेंस कितना आएगा, अब यहाँ से देखिए आप समझ गए होंगे, देखिए चौरासी का दो गुना है एक सौ अड़सठ, दो चक्कू आठ, दो अठी सोलह, ठीक है। आगे देखिए डिफरेंस कितने का आएगा, नौ में से पाँच, पंद्रह में से नौ गया छः बचेगा, और फिर दस में से सात गया तीन बचेगा, और यहाँ सात में से चार गया तीन बचेगा। तो एक सौ अड़सठ का दो गुना कितना होता है, तीन सौ छत्तीस। देखो दो अट्ठी सोलह, दो छंग बारह, एक तेरह, दो कम दो, एक तीन, तो तीन सौ छत्तीस होता है। इसका मतलब यहाँ पर जो है इसका दो गुना जो है आगे क्या होगा, इसी में जुड़ेगा या घटेगा। देखिए पहले क्या हुआ था, इसमें ये इतना जोड़ दिया गया है तो ये नंबर बना है, बड़ा नंबर इससे बना है, फिर दूसरे से नंबर छोटा हो गया, इसका मतलब इसमें ये घटाया गया है। फिर इसके बाद देखिए नंबर बढ़ा है, इसका मतलब आगे ये ऐड किया गया है। अब नंबर क्या होगा, घटेगा, ठीक है। तो दो से अगर इसको हम गुणा करेंगे, दो छंग बारह, दो तिया छः एक सात और दो तिया छः, यानी छः सौ बहत्तर इसमें क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ये नंबर हमारा बन जाएगा पाँच से दो गया तीन और ग्यारह में से सात गया चार और आठ, सात में से छः गया एक, तो ये 143 जो है हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा था, जो डिफरेंस अब जब हमने निकाला तो उसका दो गुना आगे जो है घटता जा रहा, एक बार प्लस हुआ, एक बार माइनस, फिर एक बार प्लस, एक बार माइनस, ठीक है। तो ये हमारा ये भी स्टेप फॉर्म से सॉल्व हो गया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे। अब देखिए यहाँ पर ये क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर पहले बीस है, फिर उसके बाद बीस है, अब उसके बाद उन्नीस है, फिर सोलह है। अब देखिए यहाँ पर कभी संख्या घट जा रही है, कभी संख्या बढ़ जा रही है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपको मिले जिसमें संख्याएं घटती बढ़ती हों तो पक्का वहां पर जो है मिक्स सीरीज होगी, ठीक है। अब मिक्स सीरीज कैसे होगी, देखिए जो चौथा पॉइंट हमने बताया था वो कौन सा था, मिक्स सीरीज का। तो यहाँ पर मिक्स सीरीज देखिए कैसे चल रही है, उन्नीस बीस से बना है उन्नीस, यानी माइनस वन हुआ है, फिर उन्नीस से बना है सत्रह, यानी माइनस टू हुआ है, फिर सत्रह से चौदह माइनस तीन हुआ है, और यहाँ से अब देखिए कितना हो जाएगा, minus one, minus two, minus three, तो आगे क्या होगा, माइनस का फोर, यानी यहाँ पर कौन सी संख्या आ जाएगी, दस, ठीक है। अब जो दूसरा नंबर है क्वेश्चन मार्क, ये ये इस वाली संख्या से बनेगा। देखिए बीस से कितना हुआ, सोलह, यानी माइनस का चार हुआ है, सोलह से हुआ है तेरह, यानी माइनस का तीन हुआ है, तेरह से हुआ ग्यारह, यानी माइनस दो हुआ है, और ग्यारह से अब माइनस एक होगा तो कितना हो जाएगा, दस, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट में दोनों में दस दस आएगा, ठीक है। तो ये मिक्स सीरीज का क्वेश्चन था जिसमें हमारी डबल सीरीज चल रही थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, यहाँ पर जीरो दो तीन पाँच आठ दस पंद्रह सत्रह चौबीस छब्बीस, यहाँ भी संख्याएं क्या हो रही हैं, बढ़ रही हैं, ठीक है। अब या, क्या यहाँ पर आप डायरेक्ट लॉजिक बता सकते हैं? देखिए डायरेक्ट लॉजिक अगर हम यहाँ पर आइडेंटिफाई करें तो जीरो से दो हुआ, इसका मतलब यहाँ पर प्लस दो हुआ होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या हुआ, प्लस वन हुआ, फिर यहाँ पर प्लस टू हुआ, फिर यहाँ पर प्लस थ्री हुआ, अच्छा ये फिर प्लस टू हुआ, फिर प्लस फाइव हो गया। क्या ये डायरेक्ट कुछ लॉजिक चल रहा है यहाँ पर? ऐसा लग रहा है कोई कुछ लॉजिकल है यहाँ पर? तो ये लॉजिकल तो हमें नहीं लग रहा है, इसका मतलब यहाँ पर ये सीरीज तो नहीं चल रही है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब डायरेक्ट लॉजिक यहाँ पर हमने डिफरेंस से भी देखा तो यहाँ पर डायरेक्ट लॉजिक नहीं पता चला है ना। अब क्या करेंगे हम यहाँ पर जो है मिक्स देखेंगे, मिक्स सीरीज तो नहीं चल रही है। देखिए जीरो से कितना हुआ है तीन, इसका मतलब प्लस तीन हुआ है, फिर तीन से बना है आठ, इसका मतलब पाँच हुआ है प्लस, फिर आठ से बना है पंद्रह, इसका मतलब प्लस सात हुआ है, पंद्रह से बना है चौबीस, इसका मतलब प्लस नौ हुआ है। अब चौबीस से क्या होगा, कितना जुड़ेगा, प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ, तो आगे क्या होगा प्लस ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस ग्यारह, तो ये संख्या बन जाएगी सैंतीस, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया सैंतीस। यहाँ पर भी मिक्स सीरीज चल रही थी। अब अगर इसको देखें तो दो से पाँच यानी प्लस तीन, फिर पाँच से दस प्लस पाँच, फिर दस से सत्रह प्लस सात, मतलब तीन पाँच सात ऐसे बढ़ती हुई जा रही है सीरीज, ठीक है। तो सभी में नंबर क्या हो रहा था, प्लस होता जा रहा था। अगला देखते हैं, देखिए यहाँ पर भी बीच में डबल सात आया है, फिर उसके बाद डबल तेरह आया है, तो इसका मतलब पक्का यहाँ पर भी क्या होगा, मिक्स सीरीज चल रही होगी, ठीक है। तो मिक्स सीरीज में हम चेक करेंगे पहले दो दो की, ठीक है। देखिए मिक्स सीरीज जो है आपकी तीन भी हो सकती है, तो सबसे पहले यहाँ हम दो देखेंगे। देखिए तीन से सात बना, इसका मतलब प्लस चार हुआ है, फिर सात से तेरह हुआ या प्लस छः हो गया, फिर तेरह से इक्कीस प्लस नौ हुआ है, और इक्कीस से इकतीस प्लस दस हुआ है, ठीक है। यहाँ पर तो कुछ गड़बड़ हो गया ये, अच्छा हाँ, यहाँ तेरह आठ इक्कीस होगा, ठीक है, तेरह आठ इक्कीस होगा, तो आगे प्लस दस हुआ है तो अब क्या होगा प्लस बारह, ठीक है। तो इकतीस में जब बारह ऐड करेंगे तो दो एक तीन और ये चार, तैंतालीस आ जाएगा हमारा, ठीक है। तैंतालीस यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या चल रही थी, मिक्स सीरीज चल रही थी। तो ये तीनों क्वेश्चन हमारे कैसे थे, मिक्स सीरीज के थे, ठीक है। तो जब भी आपको नंबर बीच में घट बढ़ रहा हो तो वहां पर हमेशा मिक्स सीरीज ही चलेगी, और मिक्स सीरीज जो है आपको दो भी हो सकती हैं या हो सकता है तीन की भी हो सकती है, जैसे जीरो का हो सकता है रिलेशन डायरेक्ट पांच से बनता, ठीक है। हो सकता है आगे क्वेश्चन आएंगे ऐसे। तो ये हमारे हो गए अगले आठ क्वेश्चन, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है।
तो चलिए अब हम जो है आगे के कुछ और क्वेश्चन ले लेते हैं यहाँ पर। तो ये हमारे सामने कुछ और क्वेश्चन है, तो चलिए इनको भी देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, जीरो चार छः तीन सात नौ छः, उसके बाद यहाँ पर जो है क्वेश्चन मार्क है छः के बाद, ठीक है, और लास्ट में है बारह। अब देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, क्या यहाँ पर आप कोई डायरेक्ट लॉजिक ढूंढ पा रहे हैं? देखिए जीरो से चार चार अगर बनेगा तो कैसे बनेगा भाई? भाई गुणा चार करेंगे, गुणा चार करेंगे तो जीरो आएगा, अगर प्लस चार करेंगे तो बन सकता है। और अब चार से छः कैसे बनेगा, तो चार से छः गुणा करके तो नहीं बन पाएगा, लेकिन प्लस दो करके बन जाएगा। तो यहाँ पर जो है हम डायरेक्ट यहाँ पर देखते हैं, ऐसे देखिए यहाँ पर जीरो में चार अगर जोड़ दे तो चार आ जाएगा, फिर चार में अगर दो जोड़ दे तो छः आ जाएगा, फिर छः में अगर हम तीन माइनस कर दे तो तीन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या आगे क्या चल रहा है, देखिए तीन से सात बना है तो इसका मतलब फिर प्लस चार हुआ है, और सात से नौ फिर प्लस दो हुआ है, फिर नौ से छः यानी माइनस तीन हुआ है। तो अब हमें लॉजिक समझ आ गया कि पहले देखिए प्लस चार प्लस दो फिर माइनस तीन, उसके बाद फिर प्लस चार प्लस दो फिर माइनस तीन, तो इसका मतलब अब आगे क्या होगा, प्लस फोर होगा, है ना, प्लस फोर तो ये संख्या कितनी हो जाएगी दस। अब आगे क्या होगा इसके बाद, फिर प्लस टू होगा, क्योंकि प्लस फोर के बाद प्लस टू चल रहा है, तो ये प्लस टू हो जाएगा तो दस दो बारह हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन का ग्रुप चल रहा था, plus four plus two minus three plus four plus two minus three, ठीक है, ये चल रहा था। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अठारह। देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह जो है ये यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक का क्वेश्चन है, ठीक है, काफी लंबी सीरीज है ये। अब देखिए यहाँ से हम लॉजिक कैसे जो है निकालते हैं, क्या आप डायरेक्ट लॉजिक यहाँ पर पता कर पा रहे हैं? देखिए नब्बे से अगर हम एक सौ अस्सी बनाने की कोशिश करें तो नब्बे से एक सौ अस्सी कैसे बन सकता है, हो सकता है दो से गुणा कर दी गई हो, है ना, दो से गुणा नब्बे दूना एक सौ अस्सी। अच्छा आगे देखिए 180 से एकदम से 12 बन गया है, तो 180 से 12 बहुत छोटी संख्या बन गई, यानी इसमें तो बहुत लंबा भाग चला जाएगा, किसी न किसी संख्या से भाग करा जाएगा, तो हो सकता है यहाँ पर दो दो का ऐसे ग्रुप बन रहा हो। भाई ऐसे ही तो एग्जाम में आप देखेंगे वहाँ। अब देखिए 12 से 50 कैसे बनेगा, 12 में अगर 4 से गुणा करके प्लस दो कर दे तो 50 बन सकता है। फिर आगे देखिए 100 में दो से गुणा कर दे तो 200 बन जाएगा। यहाँ तक तो ठीक था भाई, पहले गुणे दो फिर गुणे चार प्लस दो फिर गुणे दो, तो आगे अब क्या होना चाहिए, अब ये जो दो पेयर होने चाहिए इसमें गुणे चार प्लस दो होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कोई भी संख्या आप लेंगे अगर गुणे चार प्लस दो करेंगे तो तीन तो हमारा कभी भी नहीं बनेगा, तीन से तो संख्या बड़ी ही आएगी। इसका मतलब यहाँ पर ये लॉजिक तो फेल हो गया हमारा, है ना, ये लॉजिक नहीं चल रहा है। और अगर हम यहाँ पर स्टेप बनाते हैं तो स्टेप भी हमारा नहीं बनेगा, ठीक है, अगर हम स्टेप से इसको सॉल्व करते हैं तो वो भी हमारा नहीं बनेगा। अब देखिए ये इतनी लंबी सीरीज दी गई है तो पक्का कुछ ना कुछ इसमें झोल होगा। अब देखिए इसमें है क्या, देखिए इसमें अगर ध्यान से पीछे वाले दोनों नंबर को देखिए तो तीन है और तीस है, अगर इन दोनों को हम गुणा कर दें तो तीस तिया कितना बन जाएगा नब्बे, यानी पहली दो संख्या लास्ट की दो संख्याओं को गुणा करके पहली संख्या बन गई है, ठीक है। अच्छा इसके बाद अगर तीस में हम छह से गुणा कर दें तो हमारा कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, जो कि दूसरी संख्या है। तो अब हमें लॉजिक पता चल गया है कि लास्ट के दो नंबर जो है गुणा करके पहली संख्या बनाई जा रही है, ठीक है। अब आगे देखिए छह दूनी बारह ये लिखा है, फिर पच्चीस दूनी पचास ये लिखा है, पच्चीस चक्कू सौ ये लिखा है और पचास चक्कू दो सौ ये लिखा है। अब पचास तिया कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डेढ़ सौ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जो है पिछली जो है पीछे के नंबर दो नंबर को मल्टीप्लाई करके आगे का नंबर बनाया जा रहा था, ठीक है। तो ये जो सीरीज थी क्वेश्चन नंबर अठारह। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या है, देखिए अठारह पैंतीस अट्ठावन सत्तासी, उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम कैसे डायरेक्ट लॉजिक क्या लगा सकते हैं। देखिए अठारह से पैंतीस कैसे बनेगा, अगर हम अठारह में दो से गुणा कर दें, अठारह में दो से गुणा कर दें और माइनस वन कर दें तो पैंतीस आ सकता है, अठारह दूनी छत्तीस माइनस एक पैंतीस। लेकिन यहाँ पर देखिए पैंतीस में अगर हम दो से गुणा करेंगे तो सत्तर आएगा और सत्तर में हम बहुत ज़्यादा माइनस करना पड़ेगा तब तो अट्ठावन आने के लिए। तो इसका मतलब यहाँ पर ये लॉजिक तो काम करा नहीं है ना, डायरेक्ट लॉजिक तो मिला नहीं कुछ। तो अब हम क्या करेंगे, स्टेप बना लीजिए, सबसे अच्छा तरीका है ना। देखिए यहाँ कितने का अंतर आएगा, सत्रह का अंतर, फिर आगे कितने का अंतर, आठ में से पाँच गया तीन, पाँच में से दो गया दो, तेईस का अंतर। अब आगे कितने का अंतर, सत्रह में से नौ आठ गया नौ बचेगा और सात में से पाँच गया दो बचेगा, उनतीस का अंतर। तो यहाँ से अब हमें लॉजिक समझ आ गया। देखिए सत्रह छः तेईस और तेईस छः उनतीस, अब उनतीस में आगे फिर छः जुड़ेगा तो कितना आ जाएगा, उनतीस छः पैंतीस, तो पैंतीस अब सत्तासी में जुड़ जाएगा, यही हमारा आंसर है। सात पाँच बारह, आठ तीन ग्यारह, एक बारह, एक सौ बाईस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर उन्नीस। अब क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। देखिए यहाँ दस है, पंद्रह, छब्बीस, पैंतीस। अब देखिए क्या यहाँ पर डायरेक्ट लॉजिक आप निकाल पा रहे हैं, डायरेक्ट लॉजिक देखिए अगर दस से हमें पंद्रह बनाना हो तो किसी तरीके से क्या बन सकता है। देखिए सबसे पहले तो ये देखिए क्या यहाँ पर ये किसी के स्क्वायर या क्यूब के आसपास के नंबर तो नहीं है। देखिए अगर दस को हम ध्यान से देखें तो ये नौ के आसपास है और नौ किसी का स्क्वायर या क्यूब होता है, किसका होता है, तीन का स्क्वायर होता है, ये हमें पता है। अच्छा अगर पंद्रह ध्यान से देखें तो ये जो है सोलह के आसपास का नंबर है और सोलह हमारा किसका स्क्वायर होता है, चार का स्क्वायर होता है। तो इसका मतलब हो सकता है यहाँ पर तीन का स्क्वायर हुआ हो, तीन का स्क्वायर नौ और प्लस वन कर दे तो दस बन जाएगा। अच्छा यहाँ पर ये चार का स्क्वायर है और चार के स्क्वायर सोलह होता है, अगर इसमें माइनस एक कर दे तो पंद्रह हो जाएगा, है ना। अब इसी तरीके से आगे देखिए छब्बीस जो है पाँच के स्क्वायर के आसपास है, तो ये पाँच का स्क्वायर है और पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है, लेकिन प्लस वन कर दे तो छब्बीस हो जाएगा। तो एक बार प्लस हुआ, फिर एक बार माइनस वन हुआ, फिर एक बार प्लस हुआ तो फिर एक बार माइनस। अब देखिए ये छः का स्क्वायर है और माइनस वन, छः छः छत्तीस, छत्तीस माइनस एक पैंतीस, तो आगे क्या होगा, सात का स्क्वायर प्लस वन, यानी सात का स्क्वायर उनचास प्लस एक पचास, ठीक है। तो इसीलिए हम बताते हैं कि स्क्वायर क्यूब भी आपको याद होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप पहचान ही नहीं पाएंगे ये किसके स्क्वायर या क्यूब हैं तो आप जो है क्वेश्चन सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसलिए याद जरूर कर लीजिएगा।
चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 21 में संख्याएं कुछ ब्रैकेट में लिखी हैं। यहाँ लिखा है 2 3, फिर आगे लिखा है 5 7, फिर लिखा है 11 13, फिर 17 19। अब अगर यहाँ से हम ध्यान से देखें तो ये सभी संख्याएं कैसी हैं, ये सभी संख्याएं प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्याएं। देखिए 2 3 5 7 11 13 17 19। अब इसके बाद देखिए ये संख्याएं क्या हो रही हैं, बढ़ रही हैं। 3 के बाद 5 आता है, 5 के बाद 7 आता है, 7 के बाद 11 आता है। तो 19 के बाद अभाज्य संख्या कौन सी आएगी, तो 19 के बाद आएगी 23, ठीक है। अब अभाज्य संख्या कौन सी होती है, जो खुद से कटे या फिर एक से कटे और किसी से ना कटे, तो 23 हो जाएगा। और 23 के बाद अभाज्य संख्या कौन सी होगी, 29, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा 23 और 29, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 21। अब क्वेश्चन नंबर हम 22 पे चलते हैं। तो इसको अगर देखें तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है ये, इस क्वेश्चन में क्या डायरेक्ट लॉजिक आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं? देखिए इसको जो है हम पीछे से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए ये कुछ हमें 208 जो है और दो एक हज़ार पैंतालीस, ये 4 या 5 गुने के आसपास दिख रहा है, है ना। <coughs> 5 गुने या 4 गुने भी बोल सकते हैं। देखिए अगर इस 51 से 208 बनाना हो तो ये लगभग 4 गुने के आसपास है, और 16 से अगर 51 बनाना हो तो ये लगभग 3 गुने के आसपास है, यानी ये 3 गुने ये 4 गुने, तो ये पक्का 5 गुने के आसपास ही होगा, है ना। तो अब देख लेते हैं, देख-, देखिए इसका लॉजिक सही है। अगर 5 से हम इसमें गुणा करें तो पाँच अट्ठी चालीस हो जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस और पाँच, अ, पाँच दूना दस हो जाएगा, एक हज़ार चालीस हो जाएगा। इसका मतलब इसमें 5 से गुणा की गई है और प्लस 5 भी कर दिया गया है, ठीक है। अब आगे देखिए 51, ये 4 का गुणा होगा इसमें, चार एकम चार, चार एकम चार, चार पंचे बीस, दो सौ चार हो जाएगा। अब इसमें अगर 4 जोड़ दें तो 208 हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जिस नंबर से गुणा की जा रही है वही नंबर जोड़ा भी जा रहा है। तो यहाँ 5 जुड़ेगा, यहाँ 4 जुड़ेगा, यहाँ 3 जुड़ेगा। देखिए जब हम यहाँ से चले तो पाँच गु-, अ, गुणा पाँच प्लस पाँच हुआ, फिर गुणा चार प्लस चार हुआ, अब गुणा तीन प्लस तीन होगा, फिर गुणा दो प्लस दो होगा, फिर गुणा एक प्लस एक होगा। इसका मतलब यहाँ पर जो संख्या होगी वो होगी छः, ठीक है। अब छः में अगर एक से गुणा करेंगे और एक जोड़ेंगे तो सात बनेगा, सात में गुणा दो से करेंगे प्लस दो करेंगे तो सोलह बन जाएगा, अब सोलह में गुणा तीन करेंगे प्लस तीन करेंगे तो इक्यावन बन जाएगा, ठीक है। तो ये लॉजिक था यहाँ पर। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस। अब यहाँ देखिए तीन है, तीन से छः बना, छः से पाँच, पाँच से बीस। तो अब देखिए यहाँ पर क्या लॉजिक है, क्या डायरेक्ट लॉजिक लगा पा रहे हैं आप? देखिए तीन से छः, तीन दूना छः होता है, है ना, तीन दूना छः। अच्छा छः से पाँच कैसे फिर बना है, तो हो सकता है यहाँ पर क्या किया गया हो, माइनस वन किया गया हो, है ना। अच्छा पाँच गुणा चार बीस होता है, अब बीस से सात कैसे किया होगा, तो बीस से सात तो कैसे भी नहीं बनाया जा सकता, बहुत संख्या माइनस करनी पड़ जाएगी। तो इसका मतलब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है दो दो का जो है ग्रुप बन रहा है, ये दो का ग्रुप बन रहा है, ठीक है। अब यहाँ क्या हो रहा है, देखो तीन दूना छः, इसमें दो से गुणा किया गया, फिर पाँच चक्कू बीस गुणे चार किया गया, फिर सात छंग बयालीस गुणे छः किया गया, तो दो से गुणा चार से गुणा छः से गुणा, तो अब किससे गुणा होगी, आठ से, यानी नौ गुणे आठ हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा बहत्तर, नौ ठीक बहत्तर। तो यहाँ जो है दो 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 का ग्रुप बन रहे थे, ठीक है, और गुणा हो रही थी दो चार छः आठ बढ़ती हुई, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर अब चौबीस देखिए क्या है, यहाँ है चार बारह सोलह अस्सी छियासी छः सौ दो। तो यहाँ भी संख्याएं क्या हो रही हैं, बढ़ती जा रही हैं, ठीक है। अब चार से देखिए बारह कैसे बनेगा भाई, चार में अगर हम तीन से मल्टीप्लाई कर दे तो बारह बन जाएगा, है ना, चार तीन बारह। अच्छा बारह से सोलह बहुत कम हुआ है, बढ़ा है, तो बारह से सोलह प्लस चार होगा, है ना, प्लस चार होगा। अब सोलह से अस्सी कैसे होगा, सोलह पंचे अस्सी गुणे पाँच और अस्सी से छियासी प्लस छः। तो अब यहाँ लॉजिक हमें समझ में आ गया, वही एक बार गुणा एक बार प्लस और संख्या एक एक बढ़ती जा रही है। तो अब इसमें आगे क्या होगा, गुणा गुणे हो जाएगा सात, है ना, गुणे सात, इसका मतलब आगे क्या होगा, प्लस आठ। तो प्लस आठ अगर इसमें हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः सौ दस। यही हमारा आंसर है, ठीक है। तो चौबीस का आंसर कितना आ गया, छः सौ दस। अब क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए क्या है यहाँ पर। देखिए पाँच से बारह बना है तो पाँच से बारह कैसे बन सकता है, अगर इसमें हम दो से गुणा कर दें तो दस आएगा और दस में अगर दो जोड़ दे तो बारह बन जाएगा, है ना। अब उनतालीस जो है इसके तीन गुने के आसपास है, यानी बारह में अगर तीन से गुणा कर दें तो बारह तीन छत्तीस प्लस तीन उनतालीस हो जाएगा। तो इसका मतलब पहले दो से गुणा प्लस दो, फिर तीन से गुणा प्लस तीन, तो अब क्या होगा, चार से गुणा प्लस चार, चार से गुणा प्लस चार, तो उनतालीस में चार से गुणा करेंगे, चार नाम छत्तीस, चार तीन बारह, तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन और चार एक सौ साठ आ जाएगा, ठीक है। अब आगे क्या होगा, गुणे पाँच प्लस पाँच, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, तो ये हमारे हो गए टोटल <clears throat> पच्चीस क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए इनका जो है स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। तो इसी तरीके से दोस्तों आप जो है एग्जाम में भी ये लॉजिक वहां पर अप्लाई करेंगे, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट लॉजिक अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं तो क्या करेंगे, स्टेप फॉर्म बना लेंगे, ठीक है। और स्क्वायर क्यूब जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि ये आपको वहां पर बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसमें के कुछ क्वेश्चन थोड़े बहुत और ले लेते हैं हम। तो ये हमारे सामने अगले पांच क्वेश्चन है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए क्या है। तो यहाँ पर हमें डायरेक्ट लॉजिक पता चल रहा है कि ये लगभग तीन गुने के आसपास है, है ना। तो अगर इसमें हम नौ में तीन से गुणा कर दे, नौ तीन सत्ताईस, और सत्ताईस में अगर चार जोड़ दे तो इकतीस हो जाएगा। ऐसे ही इकतीस से देखिए जो सत्तानबे ये भी लगभग तीन गुने के आसपास है। तो तीन से अगर इसमें गुणा करेंगे तो तीन इक्कम तीन और तीन तिरानवे यानी तिरानवे हो जाएगा, तिरानवे और चार सत्तानवे हो जाएगा। यानी यहाँ पर क्या हो रहा है, गुणे तीन हो रहा है प्लस चार हो रहा है, यही डायरेक्ट लॉजिक हो गया हमारा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, गुणे तीन प्लस चार, ठीक है। अब इसमें गुणा तीन करेंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन नौ सत्ताईस, एक अट्ठाईस और तीन दूना छः, दो आठ, आठ सौ पचासी, और आठ सौ पचासी में चार अगर जोड़ देंगे तो आठ सौ नवासी बन जाएगा, ठीक है। यही हमारा आंसर है, आठ सौ नवासी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ एक सौ बत्तीस से एक सौ उनतीस है। अब ये संख्याएं घटती हुई जा रही हैं, ठीक है। अब जो संख्याएं घटती हुई जा रही हैं और हमें लग रहा है बहुत कम कम नंबर घट रहे हैं, तो हम जल्दी से देख लेते हैं घट कितना नंबर रहा है। तो एक सौ बत्तीस से देखिए अगर एक सौ उनतीस हो रहा है तो कितना घटा है यहाँ पर, तीन, ठीक है। अच्छा एक सौ उनतीस से एक सौ चौबीस हुआ है तो कितना घट गया, पाँच, माइनस पाँच हो गया। एक सौ चौबीस से एक सौ सत्रह कितना हो गया, माइनस का सात हो गया। तो माइनस तीन, माइनस पाँच, माइनस सात, यानी ये बढ़ता हुआ जा रहा है। तो आगे क्या हो गया, आगे होगा माइनस नौ, फिर आगे क्या होगा माइनस ग्यारह, ठीक है। एक मिनट, <clears throat> माइनस ग्यारह तो यहाँ पर नहीं हो पा रहा है, हाँ, अगर इसमें हम सात माइनस करेंगे तो 117 आ जाएगा, ठीक है। अब 117 से अगर 106 बनाना है तो यहाँ पर कितना माइनस होगा, 11 माइनस होगा, ठीक है, हाँ 11 माइनस होगा। अच्छा, यहाँ पर जो है दो दो का अंतर नहीं था, लेकिन यहाँ जो ये नंबर है देखिए ये प्राइम नंबर है, हमारे प्राइम नंबर घट रहे हैं, ठीक है, माइनस तीन, माइनस पाँच, माइनस सात, माइनस ग्यारह। तो अब प्राइम नंबर कौन सा आएगा, माइनस तेरह, यानी तेरह प्राइम नंबर आएगा, यही माइनस कर देंगे इसमें से तो हमारा आ जाएगा तिरानबे। अब तेरह के बाद देखिए प्राइम नंबर अभाज्य संख्या कौन सी होगी, सत्रह, चौदह, पंद्रह, सोलह नहीं है, सत्रह होगी, तो डायरेक्ट माइनस सत्रह कर देंगे। तो अब तेरह में से सात गया छः बचेगा, और यहाँ पर आठ में से एक गया सात बचेगा, ठीक है, तो छिहत्तर आंसर हमारा आ जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस और क्वेश्चन नंबर उनतीस, ये जो है ये हमारे इलॉजिकल क्वेश्चन है। हमने आपको बताया था कि पांचवा जो रूल हमारा वो क्या होगा, इलॉजिकल। कभी-कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे बन जाते हैं जिसमें हमारे कोई भी लॉजिक काम नहीं करते, ना ही मल्टीप्लाई प्लस माइनस का, ना ही स्टेप फॉर्म का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कैसा है, इलॉजिकल है। अब इलॉजिकल ये क्वेश्चन कैसे है, देखिए यहाँ जो बीच वाला नंबर है कितना लिखा है, चार। अब चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह। देखिए इधर क्या लिखा है, एक और छः, इसका मतलब ये इधर क्या लिखे है, सोलह, ठीक है। तो बीच वाले नंबर का स्क्वायर कर दिया है और एक नंबर आगे लिख दिया, एक नंबर पीछे लिख दिया। इसी तरीके से देखिए पाँच है तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है, तो ये पच्चीस लिखा है, ठीक है। ये छः लिखा है, छः का स्क्वायर कितना होगा, छत्तीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, तीन आगे छः पीछे, सात का स्क्वायर उनचास, चार आगे नौ पीछे, ठीक है। तो अब देखिए आगे आठ का स्क्वायर है तो आगे कौन सा स्क्वायर होगा, नौ का, यानी नौ और नौ में आठ आगे हो जाएगा, एक पीछे हो जाएगा, तो आठ आगे और एक पीछे, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कैसा था, इलॉजिकल था। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन भी इलॉजिकल है। अब ये दूसरा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस और क्वेश्चन नंबर तीस, ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क का क्वेश्चन है, ठीक है। इसके आंसर आपको कहाँ कमेंट सेक्शन में बताने हैं, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में देखिए करना क्या है, यहाँ सब पहले तो तीन सीरीज दी गई हैं। अब आपको ए, बी और सी के नंबर पता करने हैं कौन से हैं। अब फिर आपको ऑप्शन देखना है कि बी छोटा है ए से, ए बराबर है सी से, कैसे क्या जो है रिलेशन बन रहा है, तो वही ऑप्शन यहाँ पर हम आपको हमें बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो ये दोस्तों हो गए आज के हमारे क्वेश्चन। और क्वेश्चन नंबर उनतीस ये भी इलॉजिकल है। अब आप लोग दिमाग लगाइएगा कि ये कैसे इलॉजिकल है, ठीक है। तो ये हो गई, चलिए स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए। तो चलिए ये हो गई हमारी आज की क्लास। तो अब अगली क्लास में हम आपको मिलेंगे जिसमें हम नंबर सिस्टम का ही कोई नेक्स्ट टॉपिक जो है वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो क्लास दोस्तों आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो आज की क्लास में इतना ही। आप सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।